स्वस्थ रहने के लिए ध्यान देने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, लेमन टी पीने से कब्ज़, पेट की गैस और मोटापे जैसी समस्या से निजात मिलती है। नंबर दो, अगर भूख कम लगती हो तो पका हुआ टमाटर कच्चा खाने से भूख खुलती है। नंबर तीन, प्रतिदिन सुबह शाम एक गिलास पानी में एक चम्मच सेब का सिरका और एक चम्मच शहद मिलाकर पीने से लीवर की कमज़ोरी और गर्मी दूर होती है। लीवर की ताकत बढ़ाने का यह कारगर उपाय है। नंबर चार, पेट में अम्लीयता यानी एसिडिटी हो जाने पर गुलकंद खाने से जलन कम होती है और आराम पहुंचता है। नंबर पाँच, हरा धनिया पीसकर उसका रस निचोड़कर पीने से उल्टी रुक जाती है। नंबर छः, खूनी बवासीर में खून बहना रोकने के लिए 10 ग्राम धुले हुए काले तिल को ताज़ा मक्खन के साथ खाना चाहिए, इससे खून जल्द ही बंद हो जाएगा। नंबर सात, बवासीर के मस्से पर राई के तेल से लगातार मालिश करने से मस्से मुरझाने लगते हैं। नंबर आठ, पीली मिट्टी को पीसकर पानी के साथ लेप बनाएं। इस लेप को पेड़ों पर लगाने से पेशाब खुलकर आती है। नंबर नौ, पथरी की समस्या हो तो पत्थर चट्टा का एक पत्ता और चार दाने मिश्री पीसकर एक कप पानी के साथ खाली पेट सेवन करें। पथरी और दर्द दोनों समस्याएं खत्म होंगी। नंबर दस, गुर्दे की बीमारियों से बचने के लिए बेकिंग सोडा का प्रयोग उपयोगी है। इससे खून में होने वाली अम्लता खत्म होती है, जो किडनी की बीमारी प्रमुख वजहों में से एक है। नंबर ग्यारह, पपीते की जड़ छः ग्राम पीसकर दस ग्राम पानी में घोलकर छान लें। इस पानी को पीने से पथरी गलकर बाहर निकलती है। नंबर बारह, बच्चों को दस्त लगने पर ठंडे पानी में जायफल पीसकर सुबह शाम देना चाहिए। नंबर तेरह, छोटे बच्चों की हरे पीले दस्त होने पर माँ के दूध में जायफल घिसकर देने से लाभ होगा। नंबर चौदह, नींबू के रस में जायफल घिसकर पीने से दस्त खुलकर होते हैं। नंबर पंद्रह, अजवाइन, काली मिर्च, लाहौरी नमक, सौंठ, सफ़ेद ज़ीरा, मोटी इलायची, धनिया, पुदीना, नौसादर और काला नमक, ये सब 10-10 ग्राम और तीन ग्राम लौंग लीजिए। इन्हें पीसकर चूर्ण बनाना है। हर दिन तीन ग्राम चूर्ण पानी के साथ फाँकने से पेट की गैस और दर्द दूर होता है, जिससे हाजमा सुधर जाता है।
नंबर सोलह, पेट में कीड़े होने पर एक चम्मच कच्चे आम के छिलकों का काढ़ा दो दिन पीने से कीड़े मर जाते हैं। नंबर सत्रह, पेट के कीड़े होने पर लस्सी में पिसी अजवाइन मिलाकर पीने से पेट के कीड़े मरते हैं। नंबर अठारह, आधा चम्मच हल्दी तवे पर भूनकर सोने से पहले खाने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। छोटे बच्चों को प्याज का रस पिला सकते हैं। नंबर उन्नीस, सुबह शौच जाने से पहले तांबे के बर्तन में रात का रखा हुआ बासी पानी पीने से कब्ज की समस्या से छुटकारा मिलता है। ये उपाय रोज़ करना चाहिए। नंबर बीस, अगर बच्चे को पेशाब ना आए तो छः ग्राम कलमी शोरा थोड़े पानी में घोल दें। इसमें रुई डुबोकर बच्चे के मसाने पर रखें। उसे चार मिनट में ही पेशाब हो जाएगी। नंबर इक्कीस, पेट की बीमारियों से बचने और इलाज के लिए मूली पर काला नमक, पिसी कलौंजी और मिर्च डालकर खाने से फ़ायदा होगा। नंबर बाईस, दो चम्मच मेथी दाना एक गिलास पानी में उबालकर छान लें। इसे गुनगुना पीने से अपेंडिक्स के दर्द में आराम मिलता है। नंबर तेईस, एक माशा खड़िया मिट्टी सुबह शाम खाने से पित्त का निकलना रुक जाता है। नंबर चौबीस, काला पीलिया होने पर मूली के पत्तों का रस निकालकर पीना चाहिए। नंबर पच्चीस, रोज़ाना खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खाने से पेट जनित अनेक बीमारियाँ दूर होती हैं। नंबर छब्बीस, किसी ने कांच खा लिया हो तो उसे उबले आलू खिलाने चाहिए। नंबर सत्ताईस, पेट में किसी भी तरह का जहर चले जाने पर एक ग्राम राई का चूरन पानी में घोलकर पीने से उल्टी हो जाती है, जिससे विष बाहर निकल जाता है। आप सरसों का तेल भी पिला सकते हैं। नंबर अट्ठाईस, अगर आपको यात्रा के समय उल्टी होने की समस्या होती है तो यात्रा से पहले एक चम्मच अदरक और एक चम्मच प्याज का रस मिलाकर पीना चाहिए। नंबर उनतीस, हाई यूरिक एसिड कंट्रोल करने के लिए आंवले में थोड़ा एलोवेरा जूस मिलाकर सेवन कीजिए। नारियल पानी का सेवन करने से यूरिक एसिड कम होता है। नंबर तीस, गुर्दे की बीमारियों से बचने के लिए हर घंटे पानी पिए। पानी पीने से किडनी में मौजूद विषैले तत्व बाहर निकल जाते हैं। नींबू पानी पीने से फ़ायदा होता है और इससे विटामिन सी भी मिलता है। नंबर इकतीस, तुतलाहट की समस्या से छुटकारा पाने के लिए दो ग्राम भुनी फिटकरी मुंह में रखकर सोना चाहिए। तीन महीने में समस्या समाप्त हो जाएगी। नंबर बत्तीस, मोर का पंख बच्चे के गले में बांधने से बच्चे दांत नहीं चबाते हैं और उनको रात में डर भी नहीं लगता है।
नंबर तैंतीस, अदरक का रस और शहद मिलाकर लगाने से दांत दर्द ठीक हो जाता है। नंबर चौंतीस, सौ ग्राम आम की लकड़ी का कोयला, दस ग्राम लाहौरी नमक और दस ग्राम इलायची का तेल मिलाकर एक कांच की शीशी में रखें। इससे दांतों पर मंजन करने से दांत सफ़ेद होते हैं। नंबर पैंतीस, सौ ग्राम पीली पत्ती वाला तंबाकू तवे पर हल्की आंच में चम्मच से हिलाते हुए भूनें। जब इससे धुआं निकलना बंद हो जाए तब इसे 10 ग्राम लाहौरी नमक और 5 ग्राम काली मिर्च के साथ पीस लें। रोज़ इसे दांत और मसूड़ों पर लगाने से खून नहीं आता है और पायरिया रोग खत्म होता है। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये जानकारी पसंद आएगी। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और परिवार के साथ शेयर भी ज़रूर करें ताकि उन्हें भी इनका फ़ायदा मिल सके। और इसी तरह की जानकारी वाली वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।